दोस्तो एक बार फिर से माप के लिए SSC Astenographer Admit Card 2024 की अपडेट लेके आ चुके हैं जी हों दोस्तो अश्टाप सेलेक्शन कमिशन क्रमचारी चेन आयों की ओर से Astenro Grade C and Grade D का Official विज्जाबन जारी कर जगया है जिसमें Admit Card की और एकजाम डेट यहाँ पर जारी कर दी गई है इस वीडियो में मैं आपको Complete जानकारी दिखाएंगे कि कैसे आप SSC Astenro की एकजाम डेट चेक आउट कर सकते हो कैसे आप Admit Card डाउनलोड कर सकते हो Step by Step आपको इस वीडियो सुरू से लेके End तक बिना अस्किप के विए देखनी होगी इस वीडियो को पूरा देखने पर ही आपके सभी स्वाल और डाउट के लिए रहोंगे तो चलिए दोस्तों बिना कोई वक्त कमाएं सुरू करते हैं SSC Steno Admit Card 2024 की पूरी जानकारे जे हैं दोस्तों सबसे पहले आपको IND-Sरकारी-Nokri.in इस पोर्टल पर विजिट करना होगा जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पलस फर्स्ट कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा पुर्मारी स्पीच पर विजिट करके आप यहाँ पर देख सकते हो SSC Steno का यह Admit Card है Stop, Selection, Commission, SSC की ओर से नोटिफिकेशन जारी किया गया था Steno Graffer Grade C और Grade D की पोस्ट थी 2006 Vacancy जहाँ पर निकली थी इसमें Computer Based Test, Skill Test के आधार पर आपका सेलेक्शन किया जाएगा दिसमबर 2024 है, जो इसका CBT exam होगा, Computer Based exam होगा उसकी डेट जारी कर दीगी है, 10 और 11 दिसमबर को इसका exam कंड़क्ट होने जा रहा है Admit Card आप exam से कुछ दिन पहले ही डाउनलोड कर सकते हो Admit Card यहाँ पर रिलीज होने जा रहे हैं, आप जल्दी डाउनलोड कर सकते हो जी हों दोस्तों, यहाँ पर exam से 4 या 5 दिन पहले आप अपने Admit Card डाउनलोड कर सकते हो Admit Card डाउनलोड करने के लिए आपको Important Link सेक्शन में विजिट करना होगा यहाँ पर Stenographer Admit Card 2020, SSC Steno Admit Card के इस लिंक पर क्लिक करना होगा इस लिंक पर आप जैसे क्लिक करोगे, तो इस भर्दी का Official Portal यह Open हो जाएगा SSC भर्दी एक्जाम का यह Official Portal है, यहाँ पर आपको इस Portal को नीचे स्क्रोल डाउन करना होगा Quick Link यहाँ पर आपको इस Section दिया गया है, इस Section के इंतरकत आप देख सकते हो, Admit Card की यह Tab दी गई है यहाँ पर आपको इस Admit Card की Tab पर क्लिक करना होगा, जैसे आप इस Tab पर क्लिक करोगे, तो आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस ओपन हो जाएगा जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो, Download Admit Card of Combined Higher Secondary Level 10 Plus to Examination 2024, जैसे कि यहाँ पर CHSL Exam 2024 का Admit Card का Link दिया गया है, इसी तरह दोस्तों आपको इहाँ पर कुछी दिन में यहाँ पर SSC Stenographer का Link दे जाएगा आपको यहाँ पर Login की टैप पर किलिक करना होगा, Admit Card Download करने के लिए, जैसे आप Login की टैप पर किलिक करोगे, तो आपके सामने यहाँ पर कुछी तरह से इंटरफेस ओपन हो जाएगा Login to your account, जी हाँ दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पर इसमें Registration Number फिल करना होगा, उसके बाद में Password यहाँ पर फिल करना होगा यहाँ पर साथ ही साथ आपको Login की टैप पर क्लिक करते विए Login कर लेना होगा, जैसे आप Login करोगे तो आपका Dashboard आपके सामने Open हो जाएगा, Dashboard में ही आपको अपना SSC Stenographer का Link दे दिया जाएगा, उस पर क्लिक करके आप अपना Admit Card डाउनलोड कर सकते हो, जैसे ही आप SSC Stenographer Admit Card 2024 के Link पर क्लिक करोगे, तो आपका Admit Card कुछ इस तरह से आपके सामने सो हो जाएगा, आपको इसका एक Hard Copy Print Out लेना होगा, एक्जाम में पार्टिसिपेट करने के लिए, साथ इसाथ आपको Examination Center पर अपने साथ में एक Valid पहचान पत्र भी साथ में लेकर जाना होगा, जैसे कि आपका Adhar Card, Passport, Driving License या फिर Pen Card जिस से आप एक्जाम में पार्टिसिपेट कर सकते हो, तो दोस्तो इस तरह से आप SSC, Stenographer Admit Card डाउनलोड कर सकते हो, या फिर आप हमारे Portal पर विजिट के बिना directly SSC के Official Portal पर विजिट कर सकते हो, SSC.gov.in इसका Official Portal है, यहाँ पर आप र दीगे, इस पर आप जैसे ही किलिक करोगे, तो आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस ओपन हो जाएगा, यहाँ पर आप लोगिन करते हो, अपना Admit Card डाउनलोड कर सकते हो, हमारे Portal पर यह एक्जाम डेट नोटिस पीडियाप भी दीगे, इस पर आप जैसे ही किलिक कर होगे, तो आपके सामने एक्जाम डेट की पीडियाप ओपन हो जाएगी, यहाँ पर आप देख सकते हो, सेकिंड नमबर पर स्टेनोग्राफर ग्रेट सी एंड डी एक्जामेशन दोजार चोबीस, सी भी एक्जाम होगा, जो इसका कम्प्यूटर बेस्ट एक्जामेशन हो ही, आई होप यह वीडियो आपको पसंद आई होगी, अगर पसंद आई है तो इसे लाइक और शेल जरूर करें, साथ इसाथ दोस्तों अगर आप ने भी तक हमारा यूटूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो इसी भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस पर ह इसी ही अपडेट अपलोड करते हैं,